एक बहुत ही साधारण सवाल मैंने बहुत बार देखा है मेरे जो व्यूअर्स हैं वो पूछते हुए मेरे वीडियोस में, जो मुझे लगता है कि आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है, उसको जवाब देने की कोशिश करूंगा। देखिए, ज़्यादातर लोग जो व्यूअर्स हैं वो वेट लॉस प्रोसेस के बारे में पूछते हैं कि कोई भी एक्सरसाइज टमी ट्रिमर से हो या कोई भी आप कोर वर्कआउट कर रहे हैं तो उससे आपके कितने दिन में चेंजेस आ सकता है बॉडी में। देखिए, एक बहुत ही रियलिस्टिक फैक्ट मैं बताता हूँ। जो नॉर्मल पीपल्स होते हैं ज़्यादातर वो लोग पूरे दिन में मैक्स टू मैक्स एक से दो घंटा एक्सरसाइज कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग अभी इतना बिजी है कि थर्टी मिनट्स डेली भी टाइम नहीं दे पाते हैं। तो बात क्या है, आप बस दिन में चौबीस घंटा में से थर्टी मिनट एक्सरसाइज करेंगे, फिर जो बाकी बचे हुए जो घंटे हैं उनमें आप कितने कैलोरीज आपके बॉडी के अंदर ला रहे हैं और कितना आपके शरीर की जो पाचन क्षमता है वो काम कर रहा है अच्छी तरीके से, वो आपके बॉडी का वेट को डिनोट करता है। तो देखिए, साइंस कहता है जब हम नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में चलेंगे, ये नेगेटिव एनर्जी बैलेंस क्या है? मतलब जितना कैलोरी आप इंटेक किए उससे ज़्यादा आप कैलोरी बर्न कर रहे हैं तो आपका नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में जाएगा बॉडी, और इसी नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में जाने से ही आपका weight loss process healthy way में होगा। जिनको वेट गेन करना है उनको पॉजिटिव एनर्जी बैलेंस में जाना चाहिए। ये जो पॉजिटिव एनर्जी बैलेंस है इसके लिए क्या है करना है, आपको रोजाना जितना कैलोरी आप बर्न कर रहे हैं उससे ज़्यादा कैलोरी आपको इंटेक करना पड़ेगा, तभी आपके शरीर में रेगुलरली पॉजिटिव कैलोरी बैलेंस में चलेगा और आपका वेट गेन होता जाएगा। कि आपको कैलोरी जितना आप रोजाना खा रहे हैं उसके ऊपर नियंत्रण होना चाहिए। मतलब चाहे ब्रेकफास्ट हो या डिनर हो, लंच हो, जो भी हो, आप उसमें कम कम थोड़ा खाना चाहिए। ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वेट लॉस प्रोसेस के लिए शॉर्टकट मेथड बोल के कुछ नहीं होता है। इसमें जितने भी शॉर्टकट मेथड है ये सारे अनहेल्दी प्रोसेस है। तो शायद मैं इस बात को आपको समझा पाऊं कि अगर आपको वेट लॉस हेल्दी वे में करना है, आपको एक्सरसाइज के साथ साथ कम कैलोरी इंटेक भी करना चाहिए, तभी होगा आपका वेट लॉस। आप चाहे टमी ट्रिमर से करें या कोई भी एक्सरसाइज करें, इस बात को ध्यान रखिए। अगर ऐसा कोई भी सवाल आपके मन में हो फिटनेस रिलेटेड, आप पूछिए, मैं उसको आपको कोशिश करूंगा क्लियर करने की। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Take care, bye bye.